आप याद करिए, चंद दिनों पहले ठीक इसी प्रकार का दृश्य राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी का देखने को मिल रहा था। जब राहुल गांधी जी को भ्रष्टाचार के मामले में पूछताछ के लिए बुलाया गया था तो ठीक इसी प्रकार कांग्रेस पार्टी नौटंकी करने में लगी थी, इसी प्रकार से कांग्रेस पार्टी प्रदर्शन करने में लगी हुई थी। और आज ये अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर ये कहा जाए कि ये जश्न भ्रष्टाचार है। This is almost celebrating corruption. पहले तो भ्रष्टाचार कीजिए, दलाली कमाइए, और उसके ऊपर जब आपसे पूछा जाए सवाल, जब आपसे सवाल पूछताछ किया जाए तो आप जश्न मनाइए। जिस प्रकार से Manish Sisodia आज एक खुले कार में अपने समर्थकों के साथ नारे लगाते हुए, फूल माला डाले हुए निकले हैं, ऐसा लग रहा है मानो कोई किला फतेह करके वापस आ रहा है। It seems as if the Aam Aadmi Party has won the World Cup of corruption. इसमें कोई दोमत नहीं है। अगर वर्ल्ड कप होगा करप्शन का तो आम आदमी पार्टी उसमें दुनिया की नंबर एक पार्टी साबित होगी, सिद्ध होगी। तो यह कहना आज अतिशयोक्ति नहीं होगा कि जिस प्रकार की दृश्य आज भारत देख रही है, ये आम आदमी पार्टी का सेलिब्रेशन ऑफ करप्शन, जश्न भ्रष्टाचार है। सुबह से हमने देखा कि पहले माताजी ने टीका लगाया और उसके बाद ये सारा का सारा ड्रामा चल रहा है। ये पहली बार नहीं है कि Manish Sisodia जी के साथ इस प्रकार का ड्रामा हम देख रहे हैं। आप याद करिए नवाब मलिक जी, सत्येंद्र जैन जी, संजय राउत जी, ये सारे लोग इसी प्रकार से अपने घरों से निकले थे। आप याद करिए जब नवाब मलिक के ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगा था और जो अपने घर से वो निकले थे तो उनका भी टीका लगाया गया था। संजय राउत जी का भी इसी प्रकार से विदाई की गई थी। और तो और सत्येंद्र जैन जी को तो भारत रत्न मिलना चाहिए, इस प्रकार से arvind kejriwal जी ने उनका स्वागत किया था। मगर इनमें से कोई भी व्यक्ति जेल से बाहर नहीं आ पाया। हर व्यक्ति आज जेल में। नवाब मलिक भी जेल में है, सत्येंद्र जैन भी जेल में है और संजय राउत भी घोटाले में जेल में है। They went to the jail with a fanfare, but they could not prove that they were not guilty. आज तक उन्होंने यह एविडेंस प्रस्तुत नहीं किया है कि उन्होंने भ्रष्टाचार नहीं किया और नतीजा है कि आज भी वो जेल में बंद हैं।
कोई भी भ्रष्ट व्यक्ति कभी नहीं कहता है कि मैं भ्रष्ट हूं। जितने भी भ्रष्ट व्यक्ति हैं दुनिया के, वो कहते हैं मैं तो दूध का धुला हुआ हूं, मैं तो पाक साफ हूं जी, ये तो मेरे ऊपर राजनीतिक दबाव के कारण से झूठे आरोप लगाए गए। और आज आम आदमी पार्टी और Manish Sisodia भी यही कर रहे हैं। मनीष जी, हमने आपसे छह सवाल पूछे थे, तकनीकी सवाल, technical questions asked out of you. ये जो दारू घोटाला है, शराब घोटाला है, ये जो एक्साइज पे आपने करप्शन किया, उसमें हमने कुछ तकनीकी सवाल पूछा था। हमने ये सवाल पूछा, बार-बार पूछा कि आपने ब्लैक लिस्टेड कंपनी को कमीशन लेने के बाद ठेका दिया या नहीं दिया? आपने जवाब नहीं दिया। मनीष जी, हमने दूसरा सवाल पूछा कि कानूनन मैन्युफैक्चरर्स को रिटेल के सेक्टर में उतारना गैर कानूनी है, आपने मैन्युफैक्चरर्स को रिटेल की सेक्टर में उतारा नहीं उतारा, आपने उसका जवाब नहीं दिया। हमने सवाल पूछा कि मनीष जी, ये जो एक्साइज पॉलिसी आपकी बनी थी, ये जो दारू घोटाला आपने किया, क्या उससे दिल्ली के राजस्व को, स्टेट एक्सचेकर को नुकसान हुआ या नहीं हुआ? आपने उसका जवाब नहीं दिया। हमने स्पष्ट सवाल पूछा था, अगर आपकी ये एक्साइज पॉलिसी इतनी अच्छी थी तो क्या कारण रहा जो आपने एक्साइज पॉलिसी को आनन फानन में वापस लिया? arvind kejriwal और Manish Sisodia ने इसका भी जवाब नहीं दिया। और हमने बड़ा स्पष्ट सवाल पूछा था कि क्या कारण था कि वन फोर करोड़ रुपया आपने इन शराब माफिया ठेकेदारों का माफ किया, किसके कहने पे माफ किया? अपने यारों का 144 करोड़ रुपया क्यों माफ किया, जबकि ये गैर कानूनी था, ये कैबिनेट से पारित नहीं हुआ था? इसका भी जवाब मनीष जी आपने नहीं दिया। जितने भी तकनीकी सवाल पूछे गए किसी का जवाब नहीं दिया। मैं विश्व का, ब्रह्मांड का सबसे बढ़िया शिक्षा मंत्री, मैं गुजरात जाऊंगा तो ये हो जाएगा, फलाना हो जाएगा। अरे जो सवाल भ्रष्टाचार से जुड़े हुए हैं उसका जवाब दे दीजिए, यहां वहां की बात करने की आवश्यकता नहीं है। आप जवाब इसलिए नहीं दे रहे हैं क्योंकि आप जानते हैं आपने और केजरीवाल जी ने मिलकर करोड़ों रुपए का घपला किया है, मोटा माल कमाया है, और इस विषय से आप भली भांति अवगत हैं। मैं ये पूछना चाहता हूं Manish Sisodia जी कि आप वही पार्टी है ना जो पार्टी कभी अन्ना हजारे जी को लेकर आकर, जिसने भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन छेड़ा था, जिसने ये कहा था we will fight against corruption, India against corruption, और पूरे भारतवर्ष में आपने ये प्रतिज्ञा ली थी कि हम भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ेंगे। आप सोचिए कितनी बड़ी नौटंकी पार्टी है कि जो लोग तथाकथित रूप से भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने आए थे, आज वही सबसे कट्टर बेईमान पार्टी बनके उभरी है पूरे भारतवर्ष की। आज वही लोग भ्रष्टाचार के केंद्र बिंदु में स्थापित है। और तो और ये केवल भारतीय जनता पार्टी नहीं कह रही, अन्ना हजारे जी इनके प्रणेता जिनको लेकर ये पार्टी शुरू हुई थी, उन्होंने भी चिट्ठी लिख करके arvind kejriwal और manish sisodia से कुछ सवालों के जवाब मांगे थे। आज तक arvind kejriwal जी ने उन प्रश्नों का जवाब नहीं दिया है। स्टिंग ऑपरेशन हुआ था, यहां मीडिया के बंधु मौजूद हैं। भारतीय जनता पार्टी ने इसी मंच से तीन तीन चार चार स्टिंग ऑपरेशन जो पब्लिक डोमेन में थे उसे हमने जारी किया। स्टिंग ऑपरेशन में जो मोटा माल देने वाले लोग थे उन्होंने स्पष्ट रूप से वो तकनीक भी बताया जिस तकनीक के माध्यम से arvind kejriwal और manish sisodia जी को करोड़ों करोड़ रुपए पहुंचाए गए थे दारू के ठेके के एवज में। जब यह सवाल आपने manish sisodia जी से Pressconference में पूछा तो बीच Pressconference को छोड़ करके manish sisodia बिना जवाब दिए वो चले गए। क्यों चले गए मनीष जी? आपके पास अगर जवाब होता तो आप छोड़ देते, आप जवाब देते, मगर आपने स्टिंग ऑपरेशन का भी जवाब नहीं दिया। कारण, क्योंकि आपको भी पता है करप्शन और भ्रष्टाचार तो आपने किया है। आश्चर्य का विषय है, सत्येंद्र जैन के लिए arvind kejriwal कह रहे थे इनको भारत रत्न मिलना चाहिए, और दो दिन से arvind kejriwal कह रहे हैं ये manish sisodia तो भगत सिंह है। मैं आज देश से अपील करता हूं, दारू के ठेकों से पैसा मारने वाला, दारू के ठेकों को बांटते समय भ्रष्टाचार करने वाला, उसकी कंपैरिजन आप महामहिम भगत सिंह से करेंगे, देश पे शहीद होने वाले भगत सिंह से करेंगे, और यह देश सुनता रहेगा। आप लोग विचार करिए, आप सोचिए किस व्यक्ति की कंपैरिजन किस व्यक्ति के साथ किया जा रहा है। Bhagat Singh is an institution, Bhagat Singh represent sacrifice, Bhagat Singh Hindustan का स्वाभिमान है, और manish sisodia और arvind kejriwal भ्रष्टाचार के प्रतीक हैं। और भ्रष्टाचार के प्रतीक manish sisodia को जिन लोगों ने स्वाभिमान के प्रतीक भगत सिंह के साथ कंपैरिजन किया है, तुलना की है, यह धृष्टता है, यह उचित नहीं है, माफी मांगनी चाहिए।
और एक नया प्रचलन आजकल शुरू हो गया है, जब भ्रष्टाचारियों से आजकल सवाल जवाब करने के लिए उन्हें बुलाया जाता है, उनको, उन्हें चिट्ठी भेजी जाती है, तो ये सबसे पहले राजघाट चले जाते हैं कि हम सत्याग्रह करेंगे। आपने कभी सुना है सत्याग्रह ऑन करप्शन? ये भगत सिंह का भी अपमान और महात्मा गांधी का घोर अपमान है। राहुल गांधी भी वहीं गए थे और Manish Sisodia भी वहीं। There is no difference absolutely. Congress party की भ्रष्ट नीतियां और आम आदमी पार्टी के भ्रष्टाचार में और उनकी तकनीक में किसी प्रकार का कोई डिफरेंस नहीं है। दोनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे, two sides of the same coin. बंधुगण, मैं आज इतना ही कहूंगा कि ये जो जश्न भ्रष्टाचार मनाया जा रहा है आम आदमी पार्टी का, ये अपने आप में बहुत ही विभत्स है। आज सुबह व्यक्तिगत रूप से भी मुझे बहुत तकलीफ हुई जब मैंने टीवी ऑन किया और तमाम चैनलों पर ये जो महिमा मंडन है भ्रष्टाचारी Manish Sisodia का मुझे देखने को मिला। उनका भाषण चल रहा है, Manish Sisodia जी राजघाट जा रहे हैं, माला पहन के ओपन गाड़ी में हाथ हिला हिला के जा रहे हैं। मैं तो देशवासियों से और आप सभी से एक अपील करूंगा, विनम्र अपील करूंगा, let's not glorify corruption. भ्रष्टाचार का महिमा मंडन कभी नहीं होना चाहिए। इस देश में कोई भी बच्चा यह न समझे कि भ्रष्टाचार के माध्यम से मैं हीरो बन सकता हूं। No one in this country should ever feel that I can be a glorious personality, I can be a hero through corruption. और यही चेष्टा आम आदमी पार्टी की है, to convert a vice into their victory, जिसमें हमें भाग नहीं लेना है, हमें सच्चाई को उजागर करना है, सच्चाई को दिखाना है। Thank you so much.